ही गाइज मैसल्फ रिया एंड वेलकॉम बैक तो में चैनल और आज मैं आप लोगों के साथ यह क्लासी ग्रिन आई मेकप लुक शेयर करने वाली हूं और मैंने बहुती इजी तरीके से यह मेकप लुक क्रियेट किया है आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगेगा तो वीडियो को लास तक देखिए और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए तो चलो सबसे पहले मौशुराइजर से स्टार्ट करते हैं तो मैं अपने फेस में ग्रीन टी मौशुराइजर अप्लाई कर रही हूं कोई भी मेक अप करने से पहले सकिन कर, मतल़ मौशुराइजर अप्लाई करना बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है आप लोग चाहो तो सबसे पहले टोनर अप्लाई करके उसके बाद मौशुराइजर अप्लाई कर सकते हो Next में यहाँ पर Primer के लिए Insight का Primer यूज़ कर रही हूँ ताकि मेरा जो Open Ports है वो थोरा सा Cover हो जाए Next में यहाँ पर Hillary Hoda का Orange Character से थोरा सा मेरा जो Pigmentation है उसे Cover कर लूँगी बहुत ज्यादा लगाना नहीं है Face पर हल्का साही और मैं अपने Finger Tips से Blend कर लूँगी इसे बहुत ही creamy texture में है तो easily blend हो जाता है उसके बाद मैंने foundation के लिए यहाँ पे L'Oreal का true match foundation यूज़ किया है in the shade beige मैं इसे पुरे face पे dot dot करके apply करने के बाद एक foundation brush के help से इसे हलके से blend कर लूँगी और यह step करने के बाद अगर आप उसके बाद beauty blender से blend करते हो तो बहुत ही अच्छा एक coverage आता है मैंने इसके उपर एक foundation के उपर वीडियो भी बनाया है आप लोग चाहो तो मेरे profile में दीख सकते हो और उसके बाद मैं brows के लिए यहाँ पे wet and wild का eye block kit यूज़ कर रही हूँ और एक shape आजाएगा मैं ऐसे अपने दूसरे brows को भी कर लोंगी निक्स आते हैं आई मेकप पे तो मैंने यहाँ पे मेबलीन का fit me concealer लिया है in shade light और मैं पूरे lid पे apply कर लोंगी इसके बाद एक compact powder से मैंने यहाँ पे light and wild का contour palette से यह banana powder से lid को set कर लिया है मैं यहाँ पे green eye makeup लूग करूँगे इसलिए मैंने green eye pencil लिया है आप लोग चाहो तो कोई भी company का ले सकते हो मेरा यह औरिफलिम का है अभी market में बहुत सारे company available है तो आप लोग को अच्छा लागे वो आप लोग ले सकते हो उसके बाद मैं यह green का जल को उसके उपर मतलब crease पे place करके उसे blend कर लिया है और आप लोग देख रहे हो कि उपर के side में green थोरा सा light color हो रहा है जो हम लोगों को चाहिए और mid lead में मैं dark green shade को एक floppy blending brush के help से अच्छे से place कर लूँगी next मैंने green काजल को as a water line पे काजल की तरह apply कर लिया है next उसे हलके से smudge कर लिया है यह brown shade के help से इसे क्या होता है color में एक dip आता है next मैं अपने eyes के water line को tight line कर लूँगी और अपने lashes को curl कर लूँगी curl करके मैं यहाँ पे mebeline hypercal mascara यूज़ कर रही हूँ अपने upper और lower lashes पे मैं एक brush के help से जो fall out हुआ था excess उसे remove कर लूँगी next मैं यहाँ पे mebeline fit me का concealer face ही यूज़ कर रही हूँ in the shade light उसे मैं मुझे जहाँ जहाँ highlight करना है face को वहाँ पे apply कर लूँगी उसके बाद मैंने contour के लिए यहाँ पे NYB का contour stick यूज़ किया है indie shade toast उसके बाद मैं इसे अपने nose पे और जहाँ जहाँ अपने face को sharp करना है वहाँ पे apply कर लूँगी legs मैं इसे blend कर लूँगी पहले dark part को blend करना है उसके बाद light part को blend करना है आप लोग चाहो तो ये contour part को cut भी कर सकते हो अगर आप लोग को tough लगे तो आप लोग जो powder वाला contour होता है वो use कर सकते हो उससे easily हमारे face अच्छे से contour हो जाता है मतलब जो beginners है उनके लिए एकदम perfect है जो मैं next करके दिखाऊंगी आप लोगों को so मेरा पूरा face का makeup blend हो गया है next मैं यहाँ पे मैरी जोके HD का loose powder लेके अपने under eyes areas पे place कर लूँगी और face को थोड़ा सा baking कर लूँगी मुझे इस look में अपने face को बहुत ही जादा sharp और classy बहुत से look देना है next मैं यहाँ पे wet and wild का contour palette से यह जो dust वाला है contour उसे लेके अपने face पे फिर से contour कर रही हूँ bronzing कर रही हो बोल सकते हो अब लोग ऐसा एक kit ले लेना इससे ही अपने face को contour करना यह beginners के लिए बहुत ही easy होता है next मैं पूरे powder को अपने face पे अच्छी तरीके से set कर लूँगी मैंने यहाँ पे blush के लिए sugar का peachy pink blush kit use किया है और मुझे na peachy pink shade बहुत ही प्यारा लगता है मतलब यह बहुत dark नहीं लगता और बहुत ही classy एक प्यारा सा look देता है so yeah उसके बाद मैंने highlighter के लिए यहाँ पे शिवाना का highlighter लिया है और अपने nose, cheekbones, nose, cheekbones, browbones सबको highlight कर लूँगी next same palette से यह dark chocolate shimmery shade लेके मैं अपने eyes के inner corner को highlight कर लूँगी और यह बहुत ही प्यारा लेगेगा look के साथ उसके बाद मैंने NYB का यह maroon shade लिया है lipstick के लिए और इसका shade number है statement 10 और यह bullet lipstick है और बहुत ही अचा स्टेग करता है पर मुझे यह creamy texture नहीं चाहिए मैं थोड़ा सा matte करूगी इसलिए powder से अपने lipstick के उपर place करके matte कर लिया है और last minute मैं browbones को highlight कर रही हूँ, भूल गई थी so guys यह है मेरा final makeup vlog और मैं यहाँ पर कोई भी false eyelashes apply नहीं करूँगी this is my final makeup vlog and I hope कि मेरा यह makeup vlog आप लोगो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगे तो ज़रूर से जाके मेरे चैनल को subscribe कर दो और वीडियो को like, comment, share करना बिल्कुल मत भूलना, अपने friends और family के साथ बहुत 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 ज़्यादा share कीजी ताकि वो लोग भी easily ऐसा makeup vlog create कर सके और आप लोग मुझे comment करके जरूर बताना कि यह makeup vlog मेरे उपर कैसा लग रहा है और मैंने जो-जो product यूज किया है, सबका link मैं नीचे description box में provide कर दूँगे, आप लोग महाँ से check कर लेना और आप लोग मुझे मेरे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, यही मैं बोलती हूँ, पर Instagram से भी स्यादा, आप लोग मुझे YouTube पे follow करो, बहुत-बहुत subscribe करो, follow नहीं subscribe करो और गाइस मैंने कोई hairstyle नहीं किया है, बस मेरा जैसा hair है, उसको इस टाइ करके, मैंने यहाँ पर पॉनिटेल जैसा करके, ऐसे side में इसको separate कर लिया है, बस और कुछ नहीं, और नौट अंकी, so आप लोग मुझे comment में, आप लोग का blessings बेचते रहना, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, so blessings बेचते रहिए, और आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब दके लिए, बाबा, लव यू और, लव यू और, बाबा, लव यू और,